Electric scooters को लेकर एक बड़ी ही जबरदस्त न्यूज़ अपडेट निकल कर आ रही है। जैसे कि आज के समय में Electric Scooters को भारत में ज़्यादा पसंद किया जा रहा है, लेकिन इस टेक्नोलॉजी के चलते इन स्कूटर्स में होने वाले हादसाओं के कारण भी समय समय पर सवाल उठते रहे हैं। लेकिन अब से ग्राहकों को इन स्कूटर्स की safety को लेकर ज़्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं होगी। और मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ARAI संस्थान की ओर से पहली बार Electric Scooters की क्रैश टेस्टिंग की गई है। जी हाँ गाइस, मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो Automotive Research Association of India की ओर से महाराष्ट्र के पुणे में Electric Scooters की टेस्टिंग शुरू की गई है, जहां संस्थान की ओर से अपने प्लांट में तीन क्रैश टेस्ट की एक सीरीज को पूरा कर लिया गया है। खबरों की माने तो ARAI की ओर से क्रैश टेस्ट के दौरान डेटा को कैप्चर करने के लिए एक्सेलेरोमीटर और हाई स्पीड कैमरे का उपयोग किया गया है। लेकिन संस्थान की ओर से जिन कंपनियों के वाहनों का क्रैश टेस्ट में उपयोग किया गया है, इसकी जानकारी को गुप्त रखा गया है। वहीं रिपोर्ट्स के मुताबिक टेस्ट के दौरान कठोर अवरोधक का भी उपयोग किया गया है, जहां टेस्ट के दौरान Electric Scooters को हाई स्पीड पर डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन के ऊपर एक्सीडेंट करवाया गया और देखा गया कि एक्सीडेंट के दौरान इनकी बैटरीज में आग तो नहीं लग रही है, क्योंकि आज तक Electric Scooters के साथ जितने भी हादसे हुए हैं उनमें सबसे ज्यादा रिपोर्ट बैटरी में आग लगने की आई है। जिस तरह भारत एनकैप और ग्लोबल एनकैप जैसी संस्थाएं कारों की सुरक्षा के लिए क्रैश टेस्ट करती हैं, वैसे ही फ्यूचर में भारत गवर्नमेंट की तरफ से इलेक्ट्रिक दो पहिया वाहनों के लिए भी क्रैश टेस्ट को अनिवार्य किया जा सकता है, जिससे Electric Scooters में safety को और भी बेहतर बनाया जा सके। वहीं रिपोर्ट्स की माने तो भारत में इलेक्ट्रिक दो पहिया वाहनों के लिए क्रैश टेस्ट को अनिवार्य किया जा सकता है और अगर ऐसा होता है तो इससे उन कंपनियों को झटका लगेगा जो अपने उत्पादों में तय मानकों की जगह पर सस्ती और खराब बैटरी, मोटर और अन्य पार्ट्स का उपयोग करती है। तो इससे ये बात तो बड़ी क्लियर होती है कि जो कंपनियां सस्ते के चक्कर में अपने स्कूटरों में सस्ती बैटरी, सस्ती इलेक्ट्रिक मोटर और अन्य सस्ते पार्ट्स का यूज करती हैं, उनकी तो ये टेस्ट आने के बाद लंका ही लग जाएगी। और अगर देश में इलेक्ट्रिक दो पहिया वाहनों के क्रैश टेस्ट को अनिवार्य किया जाता है तो इसका सीधा सीधा फायदा ग्राहकों को मिलेगा, क्योंकि क्रैश टेस्ट के दौरान इलेक्ट्रिक दो पहिया वाहनों को कई तरह से टेस्ट किया जाएगा, जिससे इनकी मोटर, बैटरी और चेसिस आदि की जांच हो पाएगी। जिससे होगा ये कि बाजार में जो भी विकल्प ऑफर किए जाएंगे वह सुरक्षा के मामले में काफी बेहतर होंगे और उनमें आग लगने और खराबी आने जैसी घटनाएं भी काफी कम हो जाएंगी। यानी कि इसका सीधा सीधा मतलब निकलता है कि जो अभी तक इलेक्ट्रिक स्कूटर के नाम पर बंदर बांट चल रही थी और भारत में आए दिन नई नई कंपनियां सस्ते स्कूटर्स लेकर आ रही थी, जिससे पास्ट में हमने इलेक्ट्रिक स्कूटर से कई हादसे भी देखे हैं, तो ऐसे में अब कंपनियां चालू पंक्ति नहीं कर पाएंगी और उन्हें अपने प्रोडक्ट्स को बेहतर से बेहतर बनाना ही पड़ेगा। तो गाइज ये थी ARAI के द्वारा स्टार्ट की गई Electric Scooters की टेस्टिंग के बारे में न्यूज अपडेट। होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे ऑल पे क्लिक करें। तो जय हिंद दोस्तों, have a good night.